हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूं उमा और आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूं एकदम क्रिस्पी करारे क्रंची चना चिल्ली की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही यम्मी लगते हैं ये चना चिल्ली। आप इसे शाम की छोटी मोटी भूख में बना के 10 मिनट में तैयार कर सकते हैं। इसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और घर में बच्चे हों या बड़े, सभी को ये चना चिल्ली बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे ये उबले हुए काबुली चने लिए हैं। मैंने एक कप काबुली चने को रात भर के लिए भिगा दिया था, या आप सात से आठ घंटे के लिए भी भिगा सकते हैं। उसके बाद उसका पानी निकाल दें और उसे प्रेशर कुकर में डाल के नमक और पानी डाल के उसे अच्छे से चार पाँच सीटी आने तक उबाल लें, या जब तक ये अच्छे से गल नहीं जाते हैं। जैसे कि हम छोले भटूरे या छोले बनाने के लिए छोले उबालते हैं ना, सेम उसी तरह से हमें यहाँ काबुली चने को उबाल लिया है मैंने। यहाँ पे चनों को हमने बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है कि ये बिल्कुल गल जाए, बस अच्छे से गलें इतना ही उबालना है। अब हमें यहाँ पे मिला देना है आधा कप के जितना cornflour. आप इसकी जगह कॉर्न स्टार्च भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आधा cornflour और आधा चावल का आटा भी ले सकते हैं। अब इस तरह से नीचे से चलाते हुए हमें इस पर cornflour को अच्छे से कोट कर देना है। ये देखिए, इस तरह से आपको नीचे से चलाना है। इस तरह से चलाने से क्या होगा कि cornflour छोलों पे अच्छे से कोट भी हो जाएगा और ये जो छोले हमारे गले हुए हैं ना, ये टूटेंगे भी नहीं। तो इस तरह से हल्के हल्के हाथ से नीचे से ऊपर की तरफ चलाते हुए हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे कि cornflour की कोटिंग बहुत अच्छे से सारे छोलों के ऊपर आ जाए। ये देखिए, हल्के हाथ से मिक्स करें, ज़्यादा हैवी हैंड से आपको इसको मिक्स नहीं करना है। और यहाँ पे cornflour बहुत अच्छे से सारे छोलों पे अच्छे से कोट हो गया है। एक बार इस तरह से इसको टॉस कर लेंगे और आप देख सकते हैं एक एक दाना एकदम सफ़ेद मोती की तरह हो गया है। cornflour की जो कोटिंग है वो पूरे छोलों पे अच्छे से आ गई है। अब हम इसको पाँच से सात मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे, जिससे कि जो cornflour की सेटिंग है वो छोलों पे बहुत अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पे पाँच से सात मिनट हो गए हैं इसको रखे हुए। जो cornflour है वो बहुत अच्छे से छोलों के ऊपर सेट हो गया है। तो चलिए अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने तेल को यहाँ पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया है। इसको फ्राई करने के लिए तेल एकदम अच्छा धुआंधार गर्म होना चाहिए। हल्के तेल में आप इसको ना फ्राई करें। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इस तरह से चम्मच से लेके हम छोले इसमें डाल देंगे। एक बार में जितने आपके तेल में आराम से आ जाएँ उतने आप इसमें डाल दें। तेल में डालने के बाद छोलों को आप दो मिनट के लिए ना टच करें, इसको इसी तरह से फ्राई होने दें। अगर आप छोलों को डालते के साथ ही हिला देंगे ना, तो जो हमने cornflour की कोटिंग करी है वो इसमें से निकल जाएगी। तो इस तरह से दो मिनट तक आप इसको टच ना करें। जब दो मिनट के लिए ये तेल में अच्छे से फर्म हो जाए, उसके बाद हम इसको इस तरह से चला देंगे। ये देखिए, इसको फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि छोले पहले से ही गले हुए हैं। बस जो हमने कॉर्न स्टार्च की कोटिंग करी है ना, वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक के लिए हमें इनको फ्राई कर लेना है। तो इस तरह से उलट पुलट करते हुए लगातार चलाते रहेंगे इसको। ये देखिए, इस तरह से जब तक कि इसके ऊपर अच्छी सी ब्राउन कलर की कोटिंग नहीं आ जाती है।
तो यहाँ पे तीन चार मिनट हो गए और आप देख सकते हैं छोले के ऊपर अच्छी सी कोटिंग आ गई है ब्राउन कलर की। ये देख सकते हैं आप, कलर भी इसका अच्छे से गोल्डन दिख रहा है और अच्छे से क्रिस्पी भी लग रहे हैं ये। तो बस इसी स्टेज पे हम इसको निकाल लेंगे। आप इसको इसी तरह से किसी जाली या छन्नी पे निकालें, इससे क्या होगा, जितना भी इसमें एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना वो सारा इसमें से निकल जाएगा। ये देखिए, इस तरह से मैं यहाँ पे इसको एक स्ट्रेनर पे निकाल रही हूँ। इस तरह से क्या होता है, इसका हमें एक्स्ट्रा ऑयल नहीं रहता है, सारा निकल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे छोले मैंने सारे फ्राई कर लिए हैं और आवाज़ सुन सकते हैं आप इसकी कितने क्रिस्पी बने हैं, एकदम क्रंची और एकदम क्रिस्पी हैं और जैसे जैसे ये ठंडे होंगे और क्रिस्पी हो जाएँगे। तो तब तक हम इनके लिए सॉस रेडी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक पैन में दो बड़े चम्मच के जितना तेल डाला है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें चार पाँच लहसुन की कलियाँ बारीक कटी हुई डाल देंगे। साथ ही एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ डाल देंगे। चार पाँच मैंने हरी मिर्ची ली है, आप हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। हरी मिर्ची को भी मैंने बारीक काट के लिया है। सारी चीज़ों को कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। साथ ही इसमें डाल देंगे एक प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज को भी सारी चीज़ों के साथ हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें यहाँ प्याज को गलाना नहीं है। साथ ही मैंने यहाँ आधी शिमला मिर्च ली है, उसको भी मैंने इस तरह से बारीक काट के लिया है। शिमला मिर्च को भी हम सिर्फ आधे से एक मिनट के लिए इस तरह से फ्राई करेंगे। सब्जियों को हमें यहाँ बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें सॉस ऐड कर देंगे। तो सॉस में मैं सबसे पहले यहाँ ले रही हूँ एक tablespoon red chilli sauce, एक टेबल स्पून soya sauce, एक table spoon green chilli sauce. ये हम चिल्ली बना रहे हैं तो यहाँ पे सारी तरह की चिल्ली जाएगी। एक टेबल स्पून मैंने टोमेटो केचप लिया है, ये थोड़ी सी मिठास वाले होता है तो हमने इतनी चिल्ली डाली है, उससे इसका टेस्ट बैलेंस हो जाएगा। साथ ही एक चम्मच मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्चें डाली है, इससे बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही आधा चम्मच यहाँ काली मिर्च भी डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने ये इतनी सारी चिल्ली डाली है, इसमें हरी मिर्च, लाल मिर्च, काली मिर्च, red chilli sauce, green chilli sauce. तो ये जो हमारा चिल्ली है ना वो एकदम चटपटा बनने वाला है, एकदम चटकारेदार। अब सारी सॉस को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून cornflour लिया है, उसे दो तीन टेबल स्पून पानी में इस तरह से घोल लेंगे जिससे कि इसमें कोई लम्स ना रहे। अब यहाँ पे सॉस में एक अच्छे से बॉईल आ गया है तो हमने जो कॉर्न स्टार्च बन की स्लरी बनाई है ये इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से कॉर्न स्टार्च को भी इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए, हमें कॉर्न स्टार्च को पका लेना है एक मिनट के लिए, क्योंकि कॉर्न स्टार्च का कच्चापन आएगा अगर हम इसको पकाएँगे नहीं तो। तो एक मिनट के लिए इस तरह से चलाते हुए हमें कॉर्न स्टार्च को पका लेना है। चलाते चलाते आप देखेंगे कि गाढ़ी गाढ़ी सॉस बन गई है तो हमें इसमें थोड़ा सा पानी मिला देंगे। तो बस दो से तीन टेबल स्पून के जितना हम इसमें पानी मिलाएँगे, क्योंकि ये हमें ड्राई बनाना है तो बहुत ज़्यादा पानी आप इसमें ना मिलाएँ। दो तीन टेबल स्पून के जितना पानी मिला के हम इस स्लरी में एक उबाला जाने देंगे। अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और आप देख सकते हैं इसमें बॉईल भी आ गया है। तो ये जो चने हमने फ्राई करके रखे थे ना, अब ये डाल देंगे। फ्लेम को एकदम हाई रखेंगे और फटाफट से अभी हमें क्या करना है, इस सॉस में इन चनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है।
इस समय आपको हाथ थोड़ा जल्दी जल्दी चलाना है, मतलब कि आपको इसको जल्दी से फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा देर तक अगर हम इसको गैस पे कुक करेंगे तो ये सौगी हो जाएंगे। तो बस अब हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया या फिर हरे पत्ते वाला प्याज का जो हरा हिस्सा होता है ना, वो भी बारीक काट के आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आज मेरे पास हरा प्याज नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे हरा धनिया ही ऐड किया है। तो बस अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं और ये हमारा गर्मा गर्म क्रिस्पी क्रंची चटपटा chana chilli बनके तैयार हो गया है। अगर आपने छोले पहले से ही उबाल के रखे हुए हैं तो फ्रेंड्स इसको बनाने में सिर्फ 10 मिनट लगते हैं। आप इसको छोलों को अगर सुबह बना रहे हैं नाश्ते के लिए, अगर आपने छोले भटूरे, छोले चावल या छोले पराठा बनाया है तो उसमें से थोड़े से छोले बचा लें और शाम के नाश्ते में इस तरह से आप chana chilli बनाएं। ये बच्चे हो या बड़े, घर में सभी को बहुत पसंद आएगा। इसको बनाने में सिर्फ 10 मिनट लगते हैं अगर आपने छोले पहले से ही उबाल के रखे हुए हैं तो। तो फ्रेंड्स आप भी एक बार इस chana chilli की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you.